हेलो दोस्तों वेल्कम बैक योर्षिनल बिस्वीट क्लस्स तो आज दी क्लास बहुत दी संदार होने वाली है तो बता दे दोस्तों जैसे कि अब जानते हो कि विहार जो सेविंथ फेज हैं सिक्षक भरती की इसी करीम में एक अच्छे बेहतर क्लास में लेका रहा हूं चो आपकी एक्जाम के लिए बहुत ही काम आने वाला है यानि सिक्षक भरती द्वार तेस के लिए विडियो बहुत ही खास है जिसमें बिगत परिक्षाओं में पूछे करें प्रस्न आपको देख जैसा कि आपको पता है नौर्थ साइड जो है नौर्थ साइड में नेपाल है और आपको कहा दिया जाए तो साउथ साइड में जहर खंड है याद रखिएगा है ना और नौर्थ आपको समझ में आ गया साउथ समझ में आ गया और इस्ट साइड तो आप समझ सकते हैं और वेस्ट साइड हम लोग समझ सकते हैं तो इस्ट और वेस्ट जो है आपका इस इसको भी हम लोग को याद रखना होगा तो इस साइड में बंगाल आपका मिलता है वेस्ट साइड में आपका उतर परत मिलता है इसका विहार का चवधी है ठीक ना और विहार में अक्सर जीले से समंदित भी question देखने को मिलते हैं थोड़ी सी आप लोग इससे जुम करकर देख लीजेगा ना आगे इस पर question आएंगे जिसके हम लोग चर्चक करेंगे तो चलिए दोस्तों आगे हम लोग डिस्कर्स करते हैं चलिए question आपके सामने आगया है ना क्वेस्टन जिसकी देख पा है विहार आज में गंगाए किनारे विहार राज में गंगाए किनारे में जो इस जीलो के संख्याव होगा bile के जीतनी हैं चलिए कपर comment करें सभी barbecue कितनी हैं फटक से comment करें कि कि क्या राइट असर होगा हिसका हिरा तो बता देंगे कि आप लोग फ्राक से इसका एंसर बताने का प्यास करें कि इसका राइट होगा है ना चलिए इस question के answer को समझने से पहले मैं आप लोग कुछ बताना चाहूंगा उसके बद इस question के answer आप बताईगे खुद अनि automatic इसका answer बताईगा तो क्या बात है समझते हैं इसको तो कुछ इसके बारे में जान लेते हैं बिहार राज के 12 जीले जो हैं गांगा नदी के टड़ अवस्तित हैं याद रखना है कितने जीले हैं बारा है ये बात आपको याद रखना जरूरी है कि बिहार के इनि बिहार राज के 12 जीले हैं जो गांगा नदी के निकट अवस्तित है और बात करते हैं आखिर कर वो कौन कौन से जीले हैं जो गांगा के निकट अवस्तित है या अवस्तित है चलिए दोस्तो तो जिसमें हम बता दे सारन है बकसर है भोजपूर है पटना है बैसाली समस्ति वेगु दुशरह मोंगेर और खगरिया भागल पुर कटिहार शामिल हैं इस सारे के सारे 12 के 12 जीले जो हैं यह आपके बिहार राज के नहीं वियर राज के घीले हैं और बता दें कि सारे के सारे दि करो निकट अर्थात करने मतलब निकट अवस्तित है और फटाक से मुझे बताने का प्रयास कीजिएगा ये जो प्रसन थाम लोगा इस प्रसन का राइट एंसर क्या होगा तो सभी ने प्रयास किया होगा बहतर हाँ जी वलकुल इसका राइट सी एंसर हो जाएगा इसमें कोई शक गया डिजेगा बिहार के किस जिले में गांगा नदी सबसे लम्बी है यिंव यह प्रसन करें इसका राइट एंसर हाला कि यह आपकर पूछे गए है ना जी देख सकते हैं एभी एक्जाम में आपको दिखा रहा हूं एभी क्वेशन पूछे गए हैं और जो बीपेसी जो टीचर बहाली है सिक्षक बहाली है इसी पैटर्ण पर बिल्कुल आपके क्वेशन देखने को मिल जाएंगे तो चलिए आप लो साल चुके हैं कि गंगा नदी जो है विहार के 12 जिल्लों सो गुजरती है बात सही है जिस में गंगा नदी की सरवाधिक लंबाई पटना कितना है तो 99 किलोमेटर है न आप याद रखेगा पटना जिल्ला में सबसे अधी कांगा नदी कहना है कितनो Bien ना इन दूसरे अस्थान पर भागल पुर आता है और इसकी लंबाई बात किया जाए तो 97 97 किलोमेटर है ना इस चीज़ को भी याद रखिएगा दोनों डेटा को याद रखिएगा आपके एक्जाम में कहिने कहीं यह आ नहीं है है ना तो क्वेस्टन देखिए अगले क्वेस्टन बढ़ते हैं इस सब्सक्राइब बटाने का सक्षाम में अप चली बहुत अच्छा फिर सिसक्राइट बताने का प्राइब हो जागे इसमें कोई डाउट नहीं है हाना और शेकेंड नमर अस्थान पर कौन है और कितने किलोमीटर जो है गंगा नदी उसी जिला में फेले हुई है सरवाधिक तो पटना हो गया जो 99 किलोमीटर छा और दोस्तों शेकेंड अस्थान पर कोon है भागलपूर है जो 97 किलोमीटर छा फिर से question पूछ दें कि बताईए बिहार के कितने जीलों से होकर गंगन अधी गुजरती है तो बताने का प्रयास किजिएगा option है बारक जीले से बारक रेस्टेक्शन के गुजरती है तो बात करते हैं आज के अगले question के तरफ ध्यान दिजिएगा बिहार में प्रवाइत होने वाली निम नदियों में से उत्तर की ओर ध्यान दिजिएगा अभी आपको मैंने direction बताया था याद है अभी साइथ आपने notice किया होगा कि मैंने direction आपको बताया था तो कर अभी हार में परवाहित होने वाली निम नदियों में से कौन से यह सी नदी है जो उत्तर की और परवाहित परवाहित मतलब कर बहती है है ना क्या बागमती है कमला है कोशी है गंडक है आखिकर इसमें से क्या right answer होगा है ना चलिए दोस्तो सबसे पहले नदियों के बारे में जनना जुड़ी है कि कौन कौन सी नदी जो है आपके south से north की और जाती है है ना उत्तर north side में south से north की और जाती है ना तो इन सारे नदियों के नाम जानेंगे है ना और इवी एक्जाम में question पूछा है official paper है ना तो चलिए दोस्तो बात करते हैं कि वो कौन कौन सी नदियां है जो आपके south से north की और जाती है सबसे पहले हम कुछ समझने का प्रयास करेंगा है ना तो चलिए दोस्तो तो देखिए यहां पर question फिर से एक पर देख लीजे question आपने देख लिया था कौन कौन सी नदिया है ना चलिए तो आपको थोड़ास याद रखना होगा वो नदियां कौन कौन सी है सोन नदियां और पुन पुन नदियां कौन नदियां सोन और पुन पुन नदियां है ना दोस्तों अगर आप इसी परकार से बहतर content के साथ, concept के साथ, notes के साथ study करना चाहते हो और इस आने वाले बहाली में सिक्षक भरती में आपना स्थान सुनुचित करना चाहते हो तो वीडियो को like, share कर लो, जो भी है, नए है, channel को subscribe करके, bell icon को press कर लेंगे ताकि इसी पर करके classes, वीडियो, रोजना आपको मिलता रहा है, है ना, चलिए दोस्तों तो याद रही है कहेगा, sun, pun, pun ये नदियां जो है, उतर दिशा की और परवाइद होती है, और ये गंगा में मिल जाती है, चलिए ना, कहा मिल जाती है, गंगा मिल जाती है सबसे पहले हम इसका map दोरा समझते हैं, कहानी क्या है ना, इसके total कहानी क्या है, map को समझते हैं, ध्यान दिजिएगा थोड़ा सा मैं जूम करता हूँ, ताकि आपको दिखाई दे, ध्यान दिजिएगा देखिएगा, यह आपका north side होता है और यह south होता है, yeast होता है, और आपका यह west होता है यह question पुछ रहा था, कि कौन कौन सी नदिया जो उपर की तरफ उत्तर की तरफ बहती है मेरी बात को समझेगा ध्यान से कौन-कौन सी नदिया जो है ये उत्तर की और बहती है तो देखिएगा यहाँ पर ध्यान दीजेगा अगर आपका ध्यान होगा तो देखिए आपर सोन है कौन है? सोन है करमासा है, पून-पून है हरो-हर है ठीक ना क्यूल है, है ना इसके अलावाँ चंदन है ये सारी नदिया जो है आपके उत्तर दिसामस की और बहती है अगर एक्जाम में इक कोशन पूछ दे कि कौन-कौन सी नदिया है जो दक्षिन की और साउत की और बहती है साउत की और बहती है तो याद रखिएगा उस समय option फोल्टन है गंडक और गंडक आप लो जानते हैं कई सरा नाम है ना इसके अलावां देखिए इसी बुढ़ी गंडक भीकिनाम से भी जानते हैं इसके अलावां बात करें तो आप लोग याद किजिएगा इसके अलावाँ बात करें तो नदी हो जाएगी, कमला हो जाएगी है ना कमला हों जो बागमत्ती हो जाएगी, कोसी हो जाएगी और महाननदा हो जाएगी याद रखिएगा ये जो नदीयां exam में आपके यहां से question बन जाएंगे तो उसमें आपसे किसी परकार के गर्वर्ण ही ना हो इसमें मुख रूप से कौन है सोन, करमासा, पुनपुन और आपका क्यूर ये मुख रूप से नदिया है जो एक्जामें अक्सर पूछे जाते हैं उसकी दर इधर से मुख रूप से कौन हो जाएगी तो गंडख हो जाएगी बागमती हो जाएगी, कमला हो जाएगी जो भी यहाँ पर चार पांच नदिया है चार नदिया, पांच नदिया है इस सारे के सारे खास हैं जो आपके सावत की और, पच्छिम की और क्या होती है, सोरी, दक्षिन की और पच्छिन की और शावत की और क्या होती है ठीके ना दोस्तों मुझे लगता है कि आपको क्या करता है मैप से यह सारे कॉंसेट क्लियर हो गए होंगे तो आप इसे चाहोगे तो स्क्रीन सोट ले लोगे हैं कभी-कभी काम आ सकता है उसके लाब तरह बात करते हैं आस्मेद्व कितरह बात करें मैं ति अगले परस्टन की बात किया जाए तो यह मैंने कहा था देख सकते हैं कि ये आपकी जीला है और 37at encanta ace Kaynas 음ना और आप सकते हैं इसी को समझ भी सकते हैं सबसे छोटा जीला पुस्ताइद स्यूवर है है ना इस सारे चीज़ें हमनों डिसकर्स करेंगे इसके बिहार के बारे में स्पेसल बिहार के बारे में करेंगे दोस्तों आपको कॉंटेंट अच्छा लग रहा है तो कॉमेंट जुरू बताइएगा और मैं चाहूंगा कि इस और आपको बेहतर चीज़ों को जनकारी दिया जाये जिससे आपकी एक्जाम में आपका एक अस्थन सुनीचित हो जायें चले अगले कोशन के दिएगार बड़ते हैं उत्तर विहार किस के लिए पषिध है तो आपके सामने चार अप्सन जो हैं देख रहे होंगे क्या क्रिसी समरीद के लिए फेमस हैं, भारी उद्द्यों के लिए, सुखा के लिए और बाढ़ के लिए, है ना, तो साइध आपने थोड़ा सा देयान जिए उत्तर विहार कह रहे हैं, नौर्थ विहार की बात कह रहे हैं, थोड़ा सा मैं आपको फिर से लेकर चलूँगा, कगते हैं कंसे भी होते हैं सबीजी buy के हैं इसे उत्तर विहार कते हैं और इस उत्तर विहार में यह आप्लों गंडग का बारे में आपनों जानते होंगे कामला नदी के बारे में जानते होंगे कोसी नदी जो विहार का सोक नदी के नाम से जाना जाता है कोसी नदी को कहा जाता है महाननदा ये सारे से नदियां जो है पूरे के पूरे जल भड़ के लाती है और ये सारी नदियां जो है कहीं ना कही ये बाढ़ जो है बाढ़ को लाने में बहुत बड़ा युगदान देती है यानि इन ही नदियों करण बाढ़ जो होता है मैं आपको जनकारी के लिए बता दूँ ये जो आप देख रहे हो जो आप देख रहे हो ये सारे के सारे इधर से पानी वाला इलाका है यह जो इलाका है किसकी इलाका है पानी वाला इलाका है और यह जो इलाका है सुखा इलाका है है ना तो आप यूं समझ लो कि जो उत्तर विहार है वो बाढ़ के लिए क्या है बिल्कुल फेमस है किसके लिए फेमस है तो बाढ़ के लिए फिर मस है ना तो थोड़ा सा समझते हैं इसके बारे में इसकी नोट्स के बारे में थोड़ा देख लेते हैं कोश्चन ता अपने पढ़ी लिया और उमीद है का पेंसर बता दोगे अब यहां बस समझेगा बिहार में कई सारी नदियां बहती है अभी हम तो करीब कर आठदस नदियों को नाम देखा है ना इसके लाँ बात करते हैं सारे के सारे नदियां बहता जाती है गंगा में मिलती है सही बात है मुझे कमेंट करके बताएं कि सरवाधिक लंबाई जो गंगा नदिकी है वह किस जिले में है एक बढ़ा आप लोग कमेंट कर जैसे कि आप बताया तक कोशी बागमती हो गई है ना महानंदा हो गई ठीक ना और गंड़क हो गई ठीक है इस सारी नदियां जो है कही न कहीं बाढ़ा के लिए परसिद्ध है सारे का सारे गंगा में बहकर अग मिलती है इस छेत्र में प्रतिवर्स बाढ़ाने के कारण ज रखिएगा जब यह बाढ़ा आता है तो सब को पता है फसल जन जीमन अस्त व्यस्त हो जाता यह सारी बाते आप लोग समझ सकते हैं तो मुझे उमीद है कि इस प्रशन का आप लोग जबाब देने में बिल्कुल सक्षम होंगे इसका राइट एंसर क्या हो जाएगा तो बि दोस्तों लगता है कुछ शीशु आ रहा है और मुझे कॉमेंट के जुरू बताइएगा कि यहां तक कि आज क्लास आपको कैसी लगी अगर आपके डिमांड होगी तीसी पर करकर के क्लास आपको प्रभाइड किया जाएगा तब तक के लिए जय हिन जय भारा दोस्तों लाइक करें और जो अभी नए है वो सब्सक्राइब भी कर ले है ना तब तक के लिए जय भी हार है ना आपको कर ले जय है